free fire में आप लोगो बहुत सारे gun skin देखने के लिए मिल जाएंगे अलग-अलग gun skin के अलग-अलग ability है लेकिन क्या आपको पता है कि गरीना वालों ने यहापे क्यों gun skin के अंदर ability दिया है बड़ जो अभी मैं आप लोगो दिखाने जा रहा हूं इसे देखने के बाद आप यह ब्राजील सर्वर का gun skin इसमें कोई भी ability नहीं है और कि आपको पता है कि यह difference और क्यों इंडिया सर्वर में यहापे gun skin में ability दिया है और बाहर सर्वर की gun skin में ability नहीं दिया है और इसे आप लोग बिल्कुल भी funny way में लेने का मत सोचना क्योंकि जितना चोटा आप लोग देखने के लिए मिलता है तो आपका reaction कैसा होगा यह जो चीज आप लोग देख रहे हो इस चीज का नाम है double rank token आप मैंसे हो सकता है बहुत बंदें इसे नहीं भी जानता होगा लेकिन आप लोग यह बात जानकर सोख रहोगे कि एक time था जब यह आप लोग double rank token को unlimited buy कर सकते इसे आज में आप लोगों कुछ ऐसे mysterious and unknown facts बताने वाला हो जिसके बारे में आप लोगों कभी सुना भी नहीं होगा उससे पहले कोई भी बंदा अगर हमारे चैनल पर new आ रहा है अभी तेक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो भाई लोग क्या कर रहे हो चल्दी से चैनल को subscribe क इनको all पर सेट करो क्योंकि हम लोग का गास 8,50,000 फैमिले जल्दी complete होने वाला है तो यार इतना तो करी सकते हो भाई के लिए Fact No.8 आप लोगो तो free fire के अंदर bots कभी न कभी देखने के लिए मिलते होंगे चाहे classic match हो या फिर rank match हो कभी न कभी आप लोगो bot देखने के लिए मिलते होंगे लेकिन कि आपको पता है कि bot आप लोगो कभी भी पूरा नहीं मारता है इन दा सेंस अगर आप लोग bot के सामने ज सकते हो या फिर मर सकते हो अगर उस टाइम आपके पास वेस्ट नहीं है तो Fact No.7 गोल्ड रोयल के अंदर आप लोगो बहुत सारे ऐसे ड्रेस देखने के लिए मिल जाएंगे लेकिन कि आपको पता है कि कोई भी ड्रेस वेस्ट हाइड नहीं करता बट हां उसी में एक ड्रे नीचे कोमेंट करके जरू से बताना Fact No.6 अभी अगर आप लोग जब भी अपने फेंड्स को इंवाइट करते हो अगर वो नहीं आता एक बार में तो उसको दुबारा इंवाइट करने के लिए आप लोगो रिफ्रेस करने का टाइम होता है वो दस सेकेंड होता है राइट बट आप लोग ये बात जानका सोक रहोगे कि पहले ऐसा नहीं होता था पहले आप लोग जो रिफ्रेस करने का टाइम डिवरेसन होता था वो अनली 5 सेकेंड के लिए होता था जी हा जैसे कि आप लोग इधर देख सकते हो और क्या आप लोगो ये मिस्ट्रियस फेक्ट पत करते हो और आप लोगो देखने के लिए मिलता है कि आपके मेल बॉक्स में सारा कुछ फ्रीफायर में आज तक जितने भी बंडल साये चाहे वो पुराने से पुराने इलाइट पास का हो मतलब सीजन वान से लेके आज तक जितने भी लाइट पास है सब भी बंडल आप इसमें आप लोगों बता दो यह बात है का इस फ्रीफायर के एक लग्येस प्लेयर का जिसको यह सच में मिला है मतलब फ्रीफायर के अंदर जितने भी इलाइट पास है से पुराने से पुराने इलाइट पास और जितने भी बंडल से मतलब फ्रीफायर के ओवरोल सब कुछ उसको मेल बॉक्स के अंदर फ्री में देखने के लिए मिला है I know अभी आप लोग बोल रहे होंगे कि आफकोर्स एक यूटूबर ही होगा या फिर एक इंफ्लूएंसर होगा या फिर कोई मोडरेटर होगा तब ही गरीना उने उससे इतना कुछ दिया तो ऐसा कुछ नहीं है आप लोग बिल्कुल गलत हो वह एक सिप नॉर्मेल प्लेयर है मतलब वह एक सिप नॉर्मेल प्लेयर था और उसको ये सब कुछ मिला है जो मतलब आज तक फ्री फायर के अंदर बंडल सोगरा ओवर रॉल में आये हैं सब कुछ अब आप लोग सोच नहीं होगे कि ये कैसे मिल गया है मतलब कैसे कैसा हो सकता ये फिर तो गाइस एक्जेक रीजन तो मेरे को भी नहीं पता बड़ जितना मेरे को पता है उसने एक गरीना का ओफिसल इवेंड वीन किया है तभी उसे उस वीनर का प्राइज मिला है ये और आप लोगो ये बात तो पता है होगा कि हर एक केरेक्टर का एक डिफोल्ट इमोट होता है जैसे कि आलोग का ये डिफोल्ट इमोट है और गाइस क्रोनों का ये डिफोल्ट इमोट है और आप लोगो ये बात तो पता है होगा कि ये डिफोल्ट इमोट को आप लोग bundle पहनना है, उसके बाद आप लोग जैसे ही lobby के अंदर जाते हो, then आप लोग जैसे ही guys, emote ओले section को click करते हो, आप लोग को raised, emote ओले section के अंदर, एक guys, आप लोग छोटा सा emote icon देखने के लिए मिलेगा, then जैसे ही आप लोग उस emote ओले आइकन को क्लिक करते हो आप लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिलता है कि जो आप लोग बंडल पहने हो मतलब जो आप लोग करेक्टर लिए हो उसका डिफोल्ट इमोड गाइस वह मारना सुरू कर देता है क्या आप लोग को यह इंट्रेस्टिंग पता था मेरे को नीचे कोमेंट करके जरूर से बताना तो अगर आप लोग वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लिस लाइक कर दिने का एंड वीडियो को सेर कर दिने अपने दोस्तों के साथ अगर आप लोग चाहो तो हमारे इंस्टाक्रम को भी फोलो कर सकते हो Instagram का link आप लोगो निचे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा यह हो सके तो हमारे Facebook page को भी जोइन कर लेना Facebook page का भी आप लोगो link निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Fact number 3 free fire में आप लोगो double rank token देखने के लिए मिला होगा कभी ना कभी किसी ना किसी idea पर लेकिन क्या आपको पता ये जो double rank token है ये free fire में actually कब आया था और कहां पे आया था तो गाश मैं आप लोगो बता दू ये आप लोगो rank token के अंदर देखने के लिए मिलता था जो कि rank token store नहीं होता क्या वहाँ पे आप लोगो उसके अंदर इस चीज़ को देखने के लिए मिला था और सिर्फ उस store में double rank token ही नहीं था बलकि वहाँ पे no rank minus token भी दिया गया था और ये दोनों चीज़ को आप लोग unlimited buy कर सकते थे मतलब जितना आपका मर्जी आप लोग उतना buy कर सकते थे बट हाँ ये limited time periods के लिए ही था मतलब जो ये आप लोग unlimited buy कर सकते थे उस समय ये सिब तीन महीने तक ही चला था उसके बाद ये जो unlimited वाला scene था ये हटा दिया था जो उस समय पे वो गाइस अभी भी उनके ID पर आप लोगो देखने के लिए मिलता है जो ये ही रिजन है कि अभी भी आप लोगो किसी ना किसी ID पर 200-300 rank token देखने के लिए मिलता है जो कि उस समय पे उस बंदे ने unlimited buy किया था उसका जितना rank token था उतना उसने buy कर लिया था एनका एक rank token उस समय 25 token का आता था बट उसके बाद directly remove नहीं किया rank store से मतलब इसको ऐसा कर दिया गया कि एक rank season में आप लोग सी 10 token खरीच सकते हो बट धीरे धीरे गरीने वालों ने यहाँ पे इसे पूरी तरीके से हटा दिया गेम से तो क्या आप लोगो यह interesting and mind blowing facts पता था मेरे को नीचे comment करके जरू से बताना fact number 2 जैसे कि मैंने आप लोगो बोला कि free fire के अंदर घरों में आप लोगो कोई भी दर्वाजा वगेरा देखने के लिए नहीं मिलता लेकिन अभी में आप लोगो यह एक ऐसा घर दिखाने वाला फ्री फायर के अंदर जहां पर आप लोगो दर्वाजा देखने के लिए मिलता है जी यह घर को तो आप लोग जानते होंगे यह घर को कोई बीलती क्यों है और उही पर देखा जाए कि दूसरे सरवर में जो कि ब्राजिल सरवर है यह आप लोग देख सकते हो और इसमें आप लोगो गन इसकिन में आप लोग कोई भी ability वगेरा देखने के लिए नहीं मिलता तो क्यों गरीना वालों ने यहाँ पे हमारे इंडिया सर्वर में ही गाइस गन इसकिन के अंदर ability दिया है तो क्या आपको पता है इसके पीछे का reason क्या हो सकता है मैंने को अभी नीचे comment करके बता दो guys नो cheating मैंने को अभी बताओ मैं पढ़ूँगा आप लोगा comment guys मैं बताने से पहले बताओ बताने के बात मत बताना गाइस तो आप लोग ये बात तो जानती हो कि free fire में आप लोग को अलग server में diamond का price भी less देखने के लिए मिलता है as compared to india server india server में आप लोग को थोड़ा सा high price देखने के लिए मिलता है बाहर के server से तो इसका reason भी guys gun skin के ability पर भी लागू होता है ये कुछ और नहीं बलकि एक audience demand के base पर है मतलब हो सकता है कि बाहर के server में आप लोग को gun skin में ability बंदे देखने नहीं चाहता है या फिर उनके audience guys वहाँ पर gun skin के अंदर ability नहीं पसंद करते है यहाँ पर हो सकता है india server में guys बंदे enjoy करते है ये gun skin को लेकर मतलब उनको लिए guys एक fun purpose हो सकता है इसलिए यह गेम को और भी ज्यादा रेर बनाता है मतलब free fire को और भी ज्यादा गाइस दूसरों से यूनिक क्यों बनाता है इन्हीं सब चीजों के लिए कि gun skin के अंदर आप लोगो ability अगरा देखने के लिए मिलता है जो कि और भी जदा fun create करता है सायद इसलिए guys यहाँ पर free fire वालों ने इंडिया server से gun skin ability को नहीं हटाया So anyways guys it's my opinion आप लोगा reaction कैसा है इस चीज को लेकर मैंने को नीचे comment करके जरूर से बताना So that's all for this video I hope आप लोगों पसन आया होगा guys अगर आप लोगों पसन आया तब वीडियो को प्लीज एक दोस्त के साथ जरूर से share कर देना मिलता हूं मैं आप लोगों से एक और नहीं वीडियो में तर तक लिए take care bye bye and love you